माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान, गणित कक्षा छः, सात, आठ, नौ, दस के लिए देखते रहिए आपका अपना यूट्यूब चैनल। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, cot theta minus tan theta बराबर एक माइनस दो से साइन स्क्वायर थीटा बटे हुए साइन थीटा कोस थीटा। तो इसका एल एच एस बराबर cot theta minus tan theta. तो इनको sin cos में बदलने के लिए कोट थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटावा कोस थीटा और टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटावा कोस थीटा रखने पर यहाँ में प्राप्त होगा कोट की जगह सॉरी गलत लिख दिया, यहाँ हो जाएगा कोस थीटा बटावा साइन थीटा और टेन का साइन थीटा बटा कोस थीटा है ये, तो यहाँ होगा कोस थीटा बटावा साइन थीटा माइनस टेन की जगह हो जाएगा साइन थीटा बटावा कोस थीटा। इसका लघुत्तम लें तो लघुत्तम लेने पर हमें प्राप्त होगा, लघुत्तम आएगा साइन थीटा कोस थीटा का साइन थीटा वा sine theta into cos theta. Sine theta से साइन थीटा में इसमें भाग देंगे तो साइन से साइन कट हो जाएगा कोस थीटा, कोस को कोस से गुणा करने पर cos square theta minus cos का भाग देंगे तो कोस कट हो जाएगा, साइन थीटा प्राप्त होगा। साइन थीटा को साइन थीटा से गुणा करेंगे इससे तो आ जाएगा sine square theta sine square theta. तो इस तरह से हम देखते हैं कि हमें सिद्ध करना है एक माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ इस कोस स्क्वायर थीटा को साइन स्क्वायर थीटा में बदलने के लिए चूँकि sine square theta plus cos square theta बराबर होता है एक, इससे हम कोस स्क्वायर की वैल्यू निकालें तो कोस स्क्वायर थीटा बराबर होता है एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा। तो इस कोस स्क्वायर जगह की जगह हम लिखते हैं एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा, इस कोस स्क्वायर की जगह एक minus sine square theta minus sine square theta जो है पहले से बटे हुए साइन थीटा कोस थीटा।
ये बराबर हो जाएगा एक माइनस ये साइन स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा दो बार साइन स्क्वायर थीटा और बटे हुए यहाँ आ जाएगा sine theta cos theta, sine theta cos theta, जो कि हमारा आर एच एस है वन माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा बटा साइन थीटा कोस थीटा, एक माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा बटा साइन थीटा कोस थीटा बराबर आर एच एस इति सिद्धम। अब इसके बाद में क्वेश्चन नंबर देखते हैं तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह। <clears throat> तेरह में sec theta minus cos theta into cot theta plus tan theta बराबर है टेन थीटा सेक थीटा। तो इसमें भी हम लेते हैं L H S, L H S में है sec theta minus cos theta और इधर हो गया cot theta plus tan theta. यहाँ हमें सेक थीटा कोट थीटा और टेन थीटा को sin cos में बदलना है, तो हम जानते हैं कि सेक थीटा बराबर होता है सेक थीटा बराबर एक बटा कोस थीटा, कोस को नहीं बदलना है, कोट थीटा बराबर हो गया कोस थीटा बटा हुआ साइन थीटा और टेन थीटा बराबर हो जाएगा साइन थीटा बटा हुआ कोस थीटा है। तो ये मान यहाँ हम रखें तो सेक थीटा बराबर हो गया एक बटा कोस थीटा, ये हुआ एक बटा cos theta minus cos theta का कोस थीटा आ गया, यहाँ कोट थीटा का हो जाएगा कोस थीटा बटा हुआ sine theta plus tan theta का हो गया साइन थीटा बटा हुआ कोस थीटा। दोनों का हम यहाँ लघुत्तम लेते हैं, दोनों ब्रैकेट का अलग अलग लघुत्तम लेने पर पहले ब्रैकेट का लघुत्तम आएगा कोस थीटा और एक का लघुत्तम आ जाएगा कोस थीटा, कोस में कोस का भाग देंगे एक बार, एक को एक से गुणा करने पर एक माइनस इस एक का भाग देंगे कोस में तो ये हो जाएगा कोस स्क्वायर थीटा। दूसरे ब्रैकेट का लघुत्तम आएगा साइन थीटा कोस थीटा, लिखा साइन थीटा कोस थीटा, तो साइन से साइन कट हो जाएगा कोस थीटा, कोस थीटा को कोस थीटा से गुणा करेंगे तो ये जाएगा कोस स्क्वायर थीटा प्लस इसमें कोस का कोस में भाग देंगे, कोस कट जाएगा साइन बार, इस साइन को गुणा करेंगे इस साइन से तो ये हो जाएगा sine square theta, sine square theta.
अब हमारे सर्वसमिका है sine square theta plus cos square theta बराबर एक, तो इसकी जगह रखेंगे हम एक, और दूसरा है कि साइन स्क्वायर थीटा बराबर हो जाएगा इसके अंदर एक और कोस उधर जाएगा तो माइनस कोस स्क्वायर थीटा। तो इस तरह से हम एक माइनस कोस स्क्वायर थीटा की जगह रखेंगे साइन स्क्वायर थीटा, तो यहाँ लिखा ऊपर साइन स्क्वायर थीटा और नीचे लिखा कोस थीटा इंटू यहाँ cos square theta plus sine square theta की जगह है एक आ जाएगा ये सरसमिका के हिसाब से एक, और बट्टा नीचे हो गया साइन थीटा व कोस थीटा, एक बटा साइन थीटा कोस थीटा हो गया। तो यहाँ हम देखते हैं कि इसमें यहाँ साइन से एक साइन कट हो जाएगा, साइन से एक साइन कट हो जाएगा, एक बचेगा, तो ये बचेगा यहाँ, यहाँ बच गया साइन थीटा बटा वा कोस थीटा, साइन थीटा बटा कोस थीटा इंटू यहाँ बच गया एक बटा वा कोस थीटा। तो हम जानते हैं कि साइन थीटा बटा कोस थीटा, साइन थीटा बटा कोस थीटा टेन थीटा होता है, तो वापस इसकी जगह हम लिख देते हैं टेन थीटा और एक बटा कोस थीटा होता है सेक थीटा के बराबर होता है, तो इंटू हो गया यहाँ सेक थीटा, जो कि हमें आर एच एस में सिद्ध करना है tan theta into sec theta, इसमें हमें प्राप्त हो गया tan theta into sec theta, R H S right hand side इसमें प्राप्त हो गई इति सिद्धम। क्वेश्चन नंबर चौदह, यहाँ one minus tan square alpha बटावा कोट स्क्वायर अल्फा माइनस एक बराबर टेन स्क्वायर सिद्ध करना है। तो हम जानते हैं कि इसको भी sin cos में बदलना है, अपना नियम अभी sin cos वाला ही चल रहा है। तो टेन अल्फा बराबर हो जाएगा साइन अल्फा बटावा कोस अल्फा और कोट अल्फा बराबर हो जाएगा कोस अल्फा बटा साइन अल्फा। तो यहाँ हम देखते हैं कि इसका लिया L H S left hand side one minus tan square alpha बटावा cot square alpha minus one, इसको हम चेंज करते हैं sin cos में, तो ये हो जाएगा एक माइनस टेन स्क्वायर का हो जाएगा साइन स्क्वायर अल्फा बटावा कोस स्क्वायर अल्फा और नीचे हो जाएगा कोट स्क्वायर का हो जाएगा कोस स्क्वायर अल्फा बटावा sine square alpha minus one. यहाँ हम इसका लघुत्तम लेते हैं, तो इसके नीचे बट्टा एक कर दिया यहाँ, इसके नीचे भी एक कर दिया। अंश में इसका लघुत्तम है एक और कोस स्क्वायर का लघुत्तम आएगा कोस स्क्वायर अल्फा, तो एक का भाग देते हैं कोस स्क्वायर अल्फा में, कोस स्क्वायर अल्फा यहाँ एक से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा cos square alpha minus cos square में कोस स्क्वायर का भाग देंगे एक बार, एक को साइन स्क्वायर से गुणा करने पर यहाँ ऊपर आ जाएगा साइन स्क्वायर अल्फा। नीचे यहाँ लघुत्तम लेंगे तो लघुत्तम आएगा हमारा sine square alpha, sine square का एक का लघुत्तम आ जाएगा sine square alpha. Sine square में साइन स्क्वायर का भाग देंगे एक बार, एक को कोस स्क्वायर से गुणा करेंगे तो यहाँ आ जाएगा कोस स्क्वायर अल्फा माइनस एक का भाग देंगे साइन स्क्वायर में तो साइन स्क्वायर अल्फा एक से गुणा करने पर यहाँ आ जाएगा साइन स्क्वायर अल्फा, जिसे हम इस प्रकार लिख सकेंगे। यहाँ ऊपर वाले भिन्न को जैसे ही लिखें cos square alpha minus sine square alpha बटे हुए कोस स्क्वायर अल्फा, ये ऊपर वाले अंश को लिख दिया। यहाँ चिन्ह गुणा का करते हुए इसके हर को उल्टा लिखें तो ये इसमें साइन स्क्वायर अल्फा ऊपर आ जाएगा बटे हुए cos square alpha minus sine square alpha, ये अंश में चला गया और ये हर में आ गया। तो यहाँ देखते हैं कि ये इसका अंश और इसका ये हर दोनों समान है तो ये एक बार कट हो जाएगा और हमें प्राप्त होगा, इसमें प्राप्त हुआ sine square alpha, sine square alpha बटे हुए नीचे आ गया कोस स्क्वायर अल्फा। हमें पता है कि साइन बटा हुआ कोस, साइन थीटा बटा हुआ cos theta, sine sine alpha बटा कोस अल्फा होता है टेन अल्फा, तो ये हमें प्राप्त हो जाएगा टेन स्क्वायर अल्फा, जो कि हमें सिद्ध करना है टेन स्क्वायर अल्फा। तो इस तरह से प्राप्त हुआ टेन स्क्वायर अल्फा बराबर आर एच एस इति सिद्धम। क्वेश्चन नंबर सत्रह, टेन थीटा बटा एक minus cot theta plus cot theta बटा एक माइनस टेन थीटा, हम लेते हैं इसका L H S. L H S बराबर है इसमें टेन थीटा बटा one minus cot theta plus cot theta बटा एक माइनस टेन थीटा।
इससे भी हमें वही नियम फॉलो करना है, sin cos में बदलना है। sin cos में बदलने के लिए टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा हुआ कॉस थीटा और कोट थीटा बराबर कॉस थीटा बटा हुआ साइन थीटा। तो इस तरह से ये हमारा टेन थीटा लिखा जाएगा साइन थीटा बटा हुआ कॉस थीटा बटा एक माइनस साइन थीटा, एक माइनस कोट थीटा की जगह आ जाएगा कॉस थीटा बटा हुआ साइन थीटा प्लस इस कोट की जगह आ जाएगा कॉस थीटा बटा हुआ, क्योंकि कोट थीटा बराबर कॉस थीटा बटा साइन थीटा होता है, तो यहाँ जाएगा कॉस थीटा बटा हुआ साइन थीटा बटा एक माइनस टेन थीटा का हो जाएगा साइन थीटा बटा हुआ कॉस थीटा, टेन थीटा की जगह साइन थीटा बटा कॉस थीटा लिख दिया। यहाँ इस क्वेश्चन में जो बच्चे मुख्य रूप से गलती करते हैं वो गलती ये करते हैं कि यहाँ इसके अंदर एक साथ वो लघुत्तम ले लेते हैं। हमें यहाँ पहले इसके हर का लघुत्तम लेना है और दूसरे पद के हर का लघुत्तम लेना है। तो लघुत्तम लेने के लिए हम क्या करें, यहाँ इसका आंसर जैसा ही लिखें साइन थीटा बटा हुआ कॉस थीटा, ये मुख्य बट्टा हो गया ये वाला, और नीचे इसका लघुत्तम लें तो लघुत्तम आएगा साइन थीटा और एक का लघुत्तम आ जाएगा साइन थीटा। हम एक का भाग देंगे साइन थीटा में तो एक बार एक को साइन से गुणा करने पर यहाँ आ जाएगा साइन थीटा माइनस साइन का साइन में भाग देंगे तो एक बार एक को कोस से गुणा करेंगे तो कोस थीटा इस तरह से आ जाएगा। तो ये मुख्य बट्टे को ध्यान रखें यहाँ, ये प्लस इस मुख्य बट्टे की सीध में रखें यहाँ, फिर ये मुख्य बट्टा खींचे इसका दूसरे वाले का, ऊपर हो गया अंश में साइन थीटा बटा हुआ कोस थीटा, नीचे वाले का लघुत्तम आया हमारे एक का कोस थीटा का लघुत्तम आ गया कोस थीटा, एक का भाग देंगे कोस बार कोस को एक से गुणा करने पर यह आ जाएगा कोस थीटा माइनस कोस में कोस का भाग दिया एक बार, एक को साइन से गुणा करने पर साइन थीटा। इस तरह से जो अगला पद आएगा उसमें ये ध्यान दें कि ये हो गया साइन थीटा बटा हुआ cos theta, और इसके नीचे वाली भिन्न है वो चिन्ह गुणा का करते हुए उल्टी हो जाएगी, इसमें साइन थीटा ऊपर आ जाएगा और नीचे आ जाएगा sine theta minus cos theta, sine theta minus cos theta, इसको ब्रैकेट में बंद कर दें। ये प्लस लिखें यहाँ, इसमें भी ये साइन थीटा बटा कोस थीटा है जैसे लिखें, साइन थीटा बटा कोस थीटा चिन्ह गुणा का करते हुए इसको लिखें, इसके हर को लिखें उल्टा, कोस थीटा बटा वा cos theta minus sine theta minus sine theta. तो ये पद बन जाता है साइन को साइन से गुणा करने पर साइन स्क्वायर थीटा बटा cos theta bracket sine theta minus cos theta plus यहाँ हो गया साइन, यहाँ भूल सुधार करें, <clears throat> ये कोस थीटा बटा साइन थीटा था जिसको हमने साइन थीटा बटा कोस थीटा लिख दिया था, तो ये होगा कोस थीटा बटे हुए साइन थीटा, तो यहाँ हो जाएगा कोस थीटा बटे हुए साइन थीटा। तो इसको हम यहाँ लिखेंगे, कोस को कोस से गुणा करने पर यहाँ हो जाएगा कोस स्क्वायर थीटा और बटे हुए यहाँ हो जाएगा साइन थीटा, और इस ब्रैकेट के अंदर हम कॉमन ले लेते हैं, माइनस कॉमन ले लेते हैं ताकि ये दोनों पद sine theta minus cos theta हो जाए। तो यहाँ माइनस कॉमन लिया तो ये माइनस वाला माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, पहले आ जाएगा साइन थीटा और ये हो जाएगा माइनस कॉस थीटा। इस तरह से हम आगे देखें तो अब पुनः एक बार लघुत्तम लें, तो अब लघुत्तम लेंगे पूरे दोनों पदों का, तो इन दोनों पदों का लघुत्तम हमें इस तरह से प्राप्त होगा कि यहाँ बाहर है कोस थीटा और साइन थीटा, तो यहाँ हमने पहले बाहर ले लिया साइन थीटा कोस थीटा, और ये ब्रैकेट दोनों में एक जैसा है, sine theta minus cos theta, sine theta minus cos theta, तो ये एक बार आ जाएगा sine theta minus cos theta. इस तरह से लघुत्तम आने पर हम देखें कि <clears throat> इसमें भाग दें sine theta bracket sine theta minus cos theta का, तो इसमें ये कोस थीटा से कोस थीटा कट हो जाएगा और ब्रैकेट से ये ब्रैकेट कट हो गया, हमें प्राप्त होगा साइन थीटा, यानी कोस थीटा साइन थीटा से कोस थीटा साइन थीटा ये कट हो गया, भाग जाएगा साइन थीटा बाहर, और साइन थीटा को साइन स्क्वायर से गुणा करेंगे तो यहाँ हो जाएगा साइन क्यूब थीटा और माइनस यहाँ इसमें साइन से ये साइन कट हो जाएगा, साइन से साइन कट हो जाएगा और ब्रैकेट से ब्रैकेट क्या बचेगा कोस थीटा। तो कोस थीटा को गुणा करेंगे कोस स्क्वायर थीटा से तो ये आ जाएगा और यहाँ हो जाएगा प्लस माइनस, ये माइनस मैंने लिख दिया और यहाँ हो जाएगा कोस क्यूब थीटा। तो अब हमारी एक सरसमीका है sine cube theta minus cos cube theta के अंदर A cube minus B cube की वो सरसमीका ये है कि A cube minus B cube बराबर होता है ए माइनस बी और ब्रैकेट में A square plus B square minus A B. तो ये प्लस ए बी ये सरसमीका हम इसमें लगाते हैं। A cube minus B cube बराबर A minus B bracket A square plus B square plus A B plus A B ये लगाते हैं। तो इसके हिसाब से ये ये आ जाएगा यहाँ ऊपर sine cube theta minus cos cube theta की जगह हो जाएगा ए की जगह है साइन थीटा, तो इसमें हो गया साइन थीटा माइनस बी की जगह कोस थीटा, तो ये हो गया कोस थीटा। उसके बाद में A square plus B square, तो ए की जगह साइन स्क्वायर, तो ये हो जाएगा sine square theta plus B की जगह कोस थीटा, तो ये हो जाएगा कोस स्क्वायर थीटा और प्लस हो जाएगा sine theta cos theta sine theta cos theta और बट्टे साइन थीटा बटा हुआ साइन थीटा कोस थीटा और ब्रैकेट में आ गया साइन थीटा बटा हुआ कोस थीटा। तो इस तरह से हम देखते हैं कि इस sine theta cos theta से sine theta, sine theta minus cos theta से sine theta minus cos theta cut हो जाएगा, माइनस है यहाँ, तो sine theta minus cos theta से sine theta minus cos theta cut हो गया, तो हमें प्राप्त हुआ sine square theta plus cos square theta plus sine theta बटा नहीं साइन थीटा कॉस थीटा और बटे हुए साइन थीटा कॉस थीटा। अब हमारे ऊपर पद हैं एक दो तीन पद प्राप्त हैं, तो तीनों में अलग अलग भाग देने पर तीनों पदों में अलग अलग भाग देने पर पहला पद साइन स्क्वायर थीटा बटा, इसमें भाग दे दिया साइन थीटा बटा कोस थीटा का sine theta cos theta plus दूसरा पद है कोस स्क्वायर थीटा, इसमें भी भाग दे दिया साइन थीटा कोस थीटा का sine theta cos theta plus तीसरा पद है sine theta cos theta, sine theta cos theta, इसमें भी भाग दिया हमने साइन थीटा कोस थीटा का, साइन थीटा कोस थीटा। तो यहाँ इसमें एक साइन से एक साइन कट हो जाएगा, यहाँ कोस स्क्वायर से एक कोस कट हो जाएगा, यहाँ इसमें पूरा पद कट हो जाएगा। तो हमें प्राप्त होगा यहाँ साइन बटा हुआ कोस थीटा, साइन थीटा बटा हुआ कोस थीटा प्लस इसमें हो जाएगा एक कोस से कोस कटने के बाद में कोस थीटा बटा हुआ साइन थीटा और प्लस इसमें बच गया एक। अब हमें सिद्ध करना है कि एक plus tan theta plus cot theta, तो सर्वप्रथम हम लिखें इस एक को, एक को पहले लिखें यहाँ, ये हो गया एक प्लस साइन थीटा बटा कोस थीटा हो गया टेन थीटा और प्लस कोस थीटा बटा साइन थीटा हो गया कोट थीटा, कोट थीटा और बराबर ये हमें प्राप्त हो गया इसका आर एच एस। सिद्धम।